नमस्कार मैं डॉक्टर विपिन बंसरल वास्तू कंसलिटन्ट हमेशा की तरह आज फिर आपके साथ एक नए विशय पर जाचा करेंगे आज का विशय है आपकी अपनी दुकान है या शोरूम है और वो सौथ फेसिंग यानि दर्शिन मुखी है तो आज मैं आपको जो बाते बताने जा रहा हूँ आप अपनी दुकान पर गौर कीजिए यदि आपके यहां कस्टमर का आगमन कम है तो आपके यहां कस्टमर का आगमन कैसे बढ़ेगा इसके बारे में जनकरी देना जा रहा हूँ आप अपनी दुकान के शोरूं के बाहर के भाग में खड़े हो जाए और अपने दुकान को अपने शोरूं को अच्छे तरीके से देखे सबसे पहले आप अपने शेटर के कलर को चेक करें जो आपका शेटर लगा हुआ है उस शेटर पर आपके यहां कौन सा रंग है उसके बाद जो आपका अपना board है जो holding है उसको check करें उस पर कौन-कौन से रंग है color है और सबसे बाद में फिर आप चेक करें जो आपकी दुकान है जो आपका अपना शुरूम है वहां पर आपने बाहर के भाग में यानि आपके श्चैस से जो बाहर का भाग है उसका फर्ष का रंग क्या है और इसी के साथ जो आपने अपने दुगान के बाहर फुटमेंट डाला हुआ उसका रंग क्या है आपके यहां शेटर का रंग रेड कलर या मैरोन कलर या आपके यहां पिंग कलर ही होना चाहिए इसके अलावा यह कोई दूसरा रंग होता है तो मेरा अपना यह मानना है कि आपके यहां जो फुटफॉल है जो कस्टमर आते हैं उसका आगमन कम होगा आपके यहां जो आपका एलवेशन है उसमें पिंक कलर या पीच कलर ही होना चाहिए इसी के साथ जो आपका बोर्ड लगा हुगा है जो रिप्रील मेरून कलर य ayuda कलर पीच कलर और बिज कलर ही होने चाहिए इसके अलावा और पेहां को ख़ुटवाल मैं होना चाहिए इसके बाद आप अपने इसकर से बाहर के बात को चैकर एँगन कम हें यही वह और पर फर्स पर रेड कलर है तो आपके यहां अच्छा Cabinet कियू जो फुटफॉल है उसमें कहीं न कहीं कमी जरूर होगी आपने अपने दुकान के बाहर जो फुटमेक रखा हुआ है उसका कलर रेड कलर है, मैरून कलर है, ब्राउन कलर है तो आपके यहां मेशा ही फुटफॉल अच्छा रहेगा यदि इसके लावा और कोई कलर है, तो मेरा अपना यह मानना है कि आपके यहां फुटफॉल में कहीं न कहीं कमी जरूर रहेगी आपके यहां जो कस्टमर आते हैं, वो कम आते हैं जो बाते मैंने आपको बताईए, जो कलर स्कीम आपको बताईए यदि आप इस तरीके से अपने दुकान के, अपने शोरूर के फ्रेंक के भाग को भी सही कर लेते हैं तो आपके यहां जो फुटफॉल है, जो कस्टमर का आगमन है, वो हमेशा ही ज़्यादा रहेगा और इसी के साथ जब कस्टमर आपके यहां ज़्यादा आएगा, फुटफॉल ज़्यादा होगा, तो आपको प्रॉफिट भी ज़्यादा ही मिलेगा आप मेरी बातों को सुने, समझे और विचार करें जो कलर मैंने आपको बता यह कलर आपके यहां है, तो हमेशा ही आपकी सेल ज़्यादा रहेगी यह मेरा अपना अनुभव है, आप मेरी बातों को सोचे, समझे और विचार करें आपको लगता है कि बंसल जी की बाते बिल्कुल सही है तो आप अपने यहां अपनी दुकान में अपने शोरू में बदला जरूर करें आप मेरी वीडियो को अपने वाटसप ग्रूप में और फेस्बूक ग्रूप में जरूर शेयर करें इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नहीं विशया पर चर्चा करेंगे तब तक के लिए नमस्कार